सो हेलो दोस्तों, मैं हूं आशीष, स्वागत है आप सबको अपने channel Waris Free Classes पे। दोस्तों आज हम दोस्तों class 10 का बायोलॉजी जो इसका फर्स्ट चैप्टर जैव प्रक्रम पोषण का दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का पहला क्वेश्चन हम लोग सोल्व करने वाले हैं। पहला क्वेश्चन क्या है, पोषण किसे कहते हैं, जीवों में होने वाले विभिन्न पोषण विधियों का उल्लेख करें। ठीक है, ये रहा क्वेश्चन, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इसका आंसर हम लोग जानते हैं दोस्तों। ठीक है, तो उससे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ठीक है, तो चलिए हम यहाँ पर कॉपी में ऑलरेडी लिख लिख लिए हैं, अदरवाइज़ आपको कॉपी से ही दिखा देते हैं। ठीक है, तो पोषण किसे कहते हैं पहले वो जान लीजिए दोस्तों। ठीक है, तो पोषण हमने यहाँ पे लिख रखा है दोस्तों, एक सेकेंड दोस्तों। जो पोषण है दोस्तों वो दरअसल पोषण यहाँ पे क्या होता है, कोई भी भोजन कहाँ के, हाँ, जब हम भोजन के रूप में पोषक तत्वों को ग्रहण करते हैं, ठीक है, हम भोजन के रूप में पोषक तत्वों को ग्रहण करते हैं एवं उसका उपयोग किसी कार्य के लिए करते हैं तो उसे पोषण कहते हैं। ठीक है, अब पोषण तो जान गए, अब यहाँ पे पूछ रहा है पोषण किसे कहते हैं, जीवों में होने वाले विभिन्न पोषण विधियों का उल्लेख करें। तो पोषण यहाँ पे हम देख लिए, जब हम भोजन के रूप में पोषक तत्वों को ग्रहण करना एवं उसका उपयोग किसी कार्य के लिए करना उसे पोषण कहते हैं। ठीक है, या फिर एक और इसका परिभाषा लिख सकते हैं, जीवधारी द्वारा भोजन ग्रहण करके उसके शरीर के सभी कोशिकाओं तक पहुंचाकर उससे ऊर्जा प्राप्त करने की क्रिया पोषण कहलाती है। थोड़ा शुद्ध हो गया। अब बात करें यहाँ पे पूछ रहा है जीवों में होने वाली विभिन्न पोषण विधियों का उल्लेख करें। तो जीवों में तीन प्रकार से पोषण होता है। ठीक है, ये देखिए जीवों में सबसे पहले जान लीजिए परपोषण होता है, और सजीव अगर पूछा जाए तो स्वपोषण आएगा, क्योंकि स्वपोषण सिर्फ पेड़ पौधे में होते हैं। तो जीवों में परपोषण होता है, और परपोषण के कितने भाग है, तो भाई साहब तीन भाग है। ठीक है, तो यहाँ पे पोषण तो हम लोग बता दिए, अब जीवों में हो, होने वाली विभिन्न पोषण के बारे में जानते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग परपोषण को जानते हैं, फिर इसके तीनों भाग को। तो परपोषण क्या है, तो वह प्रक्रिया जिसमें जीव अपना भोजन किसी न किसी रूप से किसी अन्य स्रोतों से प्राप्त करता हो उसे परपोषण कहते हैं। ठीक है, और परपोषण द्वारा भोजन प्राप्त करने वाले जीव को क्या कहते हैं, परपोषी कहते हैं। तो परपोषण समझ गए, वह प्रक्रिया जिसमें जीव अपना भोजन किसी न किसी रूप से किसी अन्य स्रोतों से प्राप्त करता है। ठीक है, अब परपोषण के प्रकार की बात करें, ये भी आपको लिखना होगा। तो तीन है, मृतजीवी पोषण, परजीवी पोषण, प्राणी संपोषण। दीर्घ उत्तरीय इसलिए दोस्तों थोड़ा लेंदी जा रहा है, कुछ है नहीं। पहले पोषण का परिभाषा जो बोले वो लिखेगा, फिर परपोषण का परिभाषा और उसके तीनों जो प्रकार है उसके परिभाषा। तो पहला प्रकार मृतजीवी पोषण, तो इसकी परिभाषा की बात करें दोस्तों तो ये है वैसा जीव जो किसी मरे हुए जीव या पेड़ पौधे के शरीर से अपना भोजन कार्बनिक पदार्थ के रूप में अवशोषित कर लेता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं, मृतजीवी पोषण। ठीक है, अब देखिए उसके बाद है परजीवी पोषण। तो परजीवी पोषण वैसा जीव जो किसी जीव के शरीर में संपर्क में शरीर के संपर्क में अस्थायी या अस्थायी रूप से रहकर उससे भोजन प्राप्त करता है उसे परजीवी कहते हैं। जैसे कि परजीवी का क्या हो गया एग्जाम्पल, जो खटमल नहीं होता दोस्तों, खटमल, तो खटमल देखते ही है दोस्तों कि जैसे जूं।
आपके बाल में चिपका रहता है और आपके बाल से कुछ खाता वगैरह रहता है, ठीक है। और मृत जीव पोषण तो आप समझ गए, वैसा जीव जो किसी मरे हुए जीव, ठीक है, मरा हुआ जीव तो बैक्टीरिया वगैरह। अब देखिए प्राणी संपोषण वैसा पोषण जिसमें जीव अपना भोजन ठोस या तरल के रूप में जंतुओं को पोषण करने की विधि द्वारा ग्रहण करता है। जैसे मनुष्य किसी का मांस खाते हैं, कोई भी पशु का तो ठोस हो गया, कोई भी पशु का हम दूध पीते हैं तो वो क्या हो गया, तरल हो गया, ठीक है। तो ये तीनों था, इसको मैंने अलग से भी लिखा है दोस्तों, अगर देखा जाए क्वेश्चन वाइज तो क्वेश्चन वाइज भी हम इसको शायद लिखे हैं, ठीक है। तो जो हम बताए वैसे देख लीजिए, पोषण किसे कहते हैं, ये था क्वेश्चन, ऐसे हमने लिखा है, आपको भी वैसे ही लिख देना है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद है, वीडियो पसंद तो वीडियो कर दीजिए लाइक, और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और कोई भी, ठीक है, class 10 में आप कोई भी बुक फॉलो कर रहे हो, ठीक है, आप बुक का कोई भी चैप्टर का कोई भी आंसर क्वेश्चन जानना है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।